Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सब लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और Microwave की रेसिपी और आज हम बनाने वाले हैं Grilled chicken. लेकिन ये Grilled chicken हम आटो मेनू में बनाएंगे, वो भी चारकोल पर, जिससे कि इसमें एक अच्छी सी चारकोल की खुशबू आएगी जो कि नॉनवेज में बहुत अच्छी लगती है। और ये हम 28 लीटर्स के Microwave में बनाने वाले हैं। इसके पहले मैंने जितनी भी रेसिपी शेयर की हैं वो 32 लीटर्स के Microwave की हैं, लेकिन आज मैं आप लोग के संग 28 लीटर्स के Microwave के संग आप Chicken कैसे बनाएंगे 28 लीटर्स के Microwave में वो शेयर करूँगी। और ये वन के जी Chicken है, जो ट्वेंटी एट्स का Microwave होता है उसमें वन के जी Chicken नहीं कुक हो सकता एक साथ। तो किस तरह से आप Chicken कुक करेंगे यदि आप ज़्यादा कुक कर रहे हैं, तो वो मैं आप लोग के संग शेयर करूँगी। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे Chicken लिया है और उसको मैं मैरिनेट कर रही हूँ। मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक, थोड़ी सी हल्दी, एक चम्मच करीब मैंने यहाँ पर मिर्ची ली है और थोड़ा सा धनिया पाउडर लिया है और यहाँ पर मैंने लाल मिर्च का पेस्ट लिया है, इससे अच्छा कलर बहुत अच्छा आएगा। और थोड़ा सा मैंने मस्टर्ड जो होती है ना उसको फुला के पीस लिया था, लेमन जूस डाला है, काली मिर्च डाली है और यहाँ पर मैंने ब्लैक पेपर, गरम मसाला और डाला है दही। इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और हम रख देंगे इसे फ्रिज में। मैं इसे ओवरनाइट रख रही हूँ, आप चाहे तो तीन से चार घंटे के लिए भी इसे फ्रिज में रख सकते हैं, पर मैं इसे ओवरनाइट रखूँगी। तो जब ये पूरा अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा तो हम इसे निकालेंगे। ये देखिए, एक बैच मैंने तैयार कर लिया है। देखिए, क्योंकि वन के जी एक साथ कुक नहीं होता है इस Microwave में, तो मैंने एक बैच तैयार कर लिया है। अब मैं आप लोग को सेकंड बताती हूँ। इस तरह से हाफ हाफ करके आप कुक कर सकते हैं यदि आप ज़्यादा Chicken कुक कर रहे हैं, क्योंकि इसमें जो हम चारकोल में कुक करेंगे तो इसमें मैक्सिमम वेट 400 ग्राम ही हम Chicken कुक कर सकते हैं, इससे ज़्यादा कुक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो फिक्स होता है कि कितना वेट आप कुक कर सकते हैं। पर फिर भी मैंने यहाँ पर हाफ के जी लिया है, वन के जी था तो मैंने हाफ हाफ कर लिया था। हाफ के जी मैंने अभी पहले कुक कर लिया है और हाफ के जी मैंने इस तवे में सेट कर लिया है। ये देखिए इस तरह से। और जो थोड़ा बहुत दही का पानी बचता है उसे मैंने निकाल लिया है। अब मैंने यहाँ पर रखा है हाई रैक और यहाँ पर एक चारकोल बटन होती है उसे मैंने प्रेस किया है और यहाँ पर सी एच टेन नंबर पर है Chicken की रेसिपी, तो उसको मैं सेट कर रही हूँ। आप बुक में देखेंगे तो ये सॉटे Chicken के आ, नाम से आ, सेव होगा आपको। इसके संग Microwave के साथ एक बुक मिलती है, आप उसमें चेक कर लीजिएगा। मैं दिखा देती हूँ, इस तरह से बुक मिलेगी, उसमें सी एच टेन नंबर पर सॉटे Chicken लिखा होगा, उसमें हम इसे बनाने वाले हैं। क्योंकि इसमें जो चारकोल Chicken है वो, आ, वो उसमें एक रॉड लगी रहती है, उसमें होल Chicken कुक करने की रेसिपी है, तो मैंने वो वाला सेट नहीं किया है। मैंने इसको C H ten number number six C H ten number set किया है और इसका वेट सेट कर रही हूँ मैं ज़ीरो पॉइंट फोर, इससे ज़्यादा इसमें सेट नहीं होता है। पर जो मेरा Chicken है वो हाफ के जी है, तो वो आगे आपको किस तरह से कुक करना है मैं बताऊँगी। तो यहाँ पर हमने रख दिया है ट्रे, उसके बाद हम स्टार्ट की बटन को ऑन कर देते हैं। जब इसका हाफ टाइम हो जाएगा, करीब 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 सात मिनट के बाद हम इसे एक बार निकालेंगे और अच्छी तरह से थोड़ा सा इसको पलट देंगे। ये देखिए सात मिनट हो चुके हैं, तो इसको हम निकाल लेते हैं।
निकाल के हम इसमें थोड़ा सा घी डालेंगे और इसको अच्छी तरह से पलट देंगे। आप चाहें तो ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं, या घी इस्तेमाल नहीं करते तो कोई भी ऑयल भी डाल सकते हैं, पर यहाँ पर मैं घी डाल रही हूँ। घी से बहुत अच्छी खुशबू आती है, इसलिए मैं यहाँ पर घी डाल रही हूँ। बस एक चम्मच करीब मैंने इसमें घी डाला है। अब इन सारी जो Chicken पीसेस को हमें अच्छी तरह से पलट देना है। और अभी आप देखिए सात मिनट हो चुके हैं, लेकिन Chicken में वो कलर नहीं आया है जैसे Grilled chicken होता है ना, एकदम अच्छा सा बाहर से क्रस्ट उसका बहुत अच्छा होता है, अभी वैसा कलर नहीं आया है। तो उसके लिए मैं बताऊँगी आप लोग को क्या करना है। अभी तो हम जो सारे Chicken हैं उसको अच्छी तरह से इस तरह से हम पलट देते हैं इस तरह से। ये देखिए सारी चीज़ें हमने ऐसे जो Chicken है उसको अच्छी तरह से पलट दिया है। और इसे हम रखेंगे Microwave में। तो थोड़ा सा गर्म होती है प्लेट, तो इसकी प्लेट भी आप देखिए थोड़ी सी छोटी आती है क्योंकि मेरे पास थर्टी टू लीटर्स का Microwave है, उसकी प्लेट काफ़ी बड़ी है। तो अब हम रख देते हैं इसे फिर से Microwave में। Microwave में रखने के बाद अब हम इसका टाइम है वो बढ़ा देंगे। देखिए बहुत से लोगों के साथ कंफ्यूजन रहता है कि ऑटो कुक मेन्यू में टाइम बढ़ा सकते हैं कि नहीं। आपको जितना टाइम लगे आप उतना बढ़ा दीजिए। देखिए स्टार्ट के बटन को मैंने प्रेस किया, अब देखिए सेवन मिनट्स बचे हुए थे, लेकिन अब मैं टाइम को बढ़ा दूंगी क्योंकि Chicken को कम से कम पच्चीस से तीस मिनट लगते हैं अच्छे से कुक होने के लिए। ऑटो मेनू में हमेशा कम टाइम दिया रहता है, तो पर मैं टाइम बढ़ा रही हूँ, तो मैंने यहाँ बीस मिनट कर दिया है। सेवन मिनट्स हमारा पहले हो चुका था, तो मतलब ट्वेंटी सेवन मिनट्स हमारा ये Chicken कुक होगा। यदि आप कम Chicken लेते हैं तो आप थोड़ा सा टाइम टाइम को कम रखिएगा। पर मेरा ये Chicken हाफ़ के जी है और हाफ़ के जी मैं पहले कुक कर चुकी हूँ। तो ये हाफ़ के जी जो Chicken होता है उसको कम से कम ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी सेवन मिनट्स तो लग ही जाता है। जब एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तो मैं इसे ज़रूर चेक करूँगी बीच में। आप इसे कितने बार भी खोल के चेक कर सकते हैं कि आपका Chicken किस तरह से कुक हुआ है। कुछ लोगों को Chicken का जो कलर है अच्छा सा बहुत अच्छा, मतलब बाहर से क्रस्ट बहुत अच्छा आना चाहिए ऐसा चाहिए रहता है, कुछ को थोड़ा कम चाहिए रहता है, तो आप बीच में एक बार चेक ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर एक मिनट कमी करीब यहाँ पर लेफ्ट बचे हुए हैं, तो मैंने इसे चेक किया तो ये देखिए Chicken बहुत अच्छी तरह से हमारा कुक हो चुका है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। तो इसे कम से कम ट्वेंटी सिक्स मिनट्स करीब लगे थे और आप देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ गया है। इस तरह से मुझे Grilled chicken पसंद है तो मैंने इतना डार्क किया। यदि आपको थोड़ा सा कम इसका इस तरह से कलर पसंद है तो आप थोड़ा सा पहले भी इसे निकाल सकते हैं। तो वैसे हमारा जो Grilled chicken है वो चारकोल में कुक हो चुका है, बहुत अच्छी खुशबू आती है, बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है। इस 28 लीटर्स के Microwave का मैं आप लोग के संग डेमो भी शेयर करूंगी, तो लेकिन आज तो मैंने ये रेसिपी शेयर करी है। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और अपना फीडबैक मेरे संग जरूर शेयर करिएगा। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much watching my video. Bye bye.